आज हम यूज़ करने वाले A4 Size का पेपर और A4 Size के पेपर पर हम Grid Method का इस्तमाल करने वाले है क्योंकि मैं इस Tutorial को Completely Beginner Friendly रखना चाहता हूँ So Grid Method को कैसे यूज़ करते हैं यह मैं पहले समझाता हूँ So आपको करना क्या है कि पेपर के 4 तरफ से 2 सेंटिमीटर का डिस्टन छोड़ कर डॉट्स लगाना है और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दो क्योंकि बहुत सारे इंट्रेस्टिंग वीडियो जाने वाले So let's continue the video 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 So let's continue the video